हेलो स्टूडेंट्स, Devendra Academy में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको व्यापारिक बैंक तथा सहकारी बैंक में अंतर बता रहा हूं, तो आप इसको अच्छे से देख लीजिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है व्यापारिक बैंक और सहकारी बैंक में अंतर। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले तो आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए, क्योंकि मेरे इस चैनल पर आपको सभी प्रकार के स्टडी से रिलेटेड वीडियोज प्रोवाइड कराए जाते हैं। ठीक है, और साथ में जो आपकी वार्षिक परीक्षा होने होनी है तो उसकी तैयारी के लिए आपको हर सब्जेक्ट के चार सेट भी अपलोड किए जाएंगे। उन्हीं चार सेट में से आपको जो आपकी वार्षिक परीक्षा होगी उसका सभी जो आपका पूरे क्वेश्चन होंगे वो उसी आपके उन्हीं चार सेटों में से आएंगे जो मैं आपको अपलोड करूंगा। ठीक है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, वो जल्द ही वो आपको जो चार सेट हैं वो आपको मिलने वाले हैं। ठीक है, तो देखिए एक एक करके आप सह व्यापारिक बैंक और सह, सहकारी बैंक में अंतर देखते जाइए। बहुत ही सरल भाषा में यहाँ पे आपको सह व्यापारिक बैंक और सह, सहकारी बैंक में अंतर आपको बताया गया है। ठीक है, देखिए पहला अंतर देख लीजिए, व्यापारिक बैंक और सहकारी बैंक में पहला जो अंतर है वो है व्यापारिक बैंकों की स्थापना एवं इनका संचालन भारतीय बैंकिंग अधिनियम सन उन्नीस सौ उनचास के तहत अंतर्गत किया गया है। ठीक है, सहकारी बैंकों की स्थापना एवं इनका संचालन भारतीय सहकारी समिति अधिनियम के अंतर्गत किया जाता है। ठीक है, ये आपका पहला अंतर हो गया। दूसरा अंतर देख लीजिए, व्यापारिक बैंकों पर बैंकिंग अधिनियम की संपूर्ण धाराएं लागू होती हैं और सहकारी बैंकों पर बैंकिंग अधिनियम की केवल कुछ ही धाराएं लागू होती हैं। दो अंतर हो गए। इसके बाद तीसरा अंतर देख लीजिए, व्यापारिक बैंकों पर रिजर्व बैंक का पूर्ण नियंत्रण रहता है, सहकारी बैंकों पर रिजर्व बैंक का आंशिक नियंत्रण रहता है। ठीक है, इसके बाद चौथा अंतर है, व्यापारिक बैंक देश के विभिन्न भागों में अपने कार्यक्षेत्र का विस्तार कर सकते हैं, सहकारी बैंक एक निर्धारित क्षेत्र के अंतर्गत ही अपना कार्यक्षेत्र फैला सकते हैं। तो ये चार अंतर हैं, ये चारों अंतर इंपॉर्टेंट हैं व्यापारिक बैंक और सहकारी बैंक में, तो आप इनको अच्छे से तैयार कर लेंगे। ठीक है, अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ में चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। Thank you.